मिवात से एक बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता दें कि सड़क हाथसे में खायल व्यक्ति ने दम तोड़ा पुनहाना नकीना मार्क पल लहावस गाओं के शमीप गत 22 फरवरी रात के वक्त हुए हाथसे में खायल ने दम तोड़ दिया है सब को कपचे में लेकर पुलिस ने अलाफी अस्पताल माड़ी खेडा से पोश्ट मार्टम करा कर परीचनों के हवाले कर दिया है पुलिस ने आरोपी चालक को ग्रपतार कर पहले ही आदलत में पेश कर दिया था जानकारी के अनुसार सहाबो तीन पुत्र इबराहीम निवासी मूल्थान उम्र 29 वर्ष को सड़क किनारे बिलेरों ने टकर मार दी थी उसी दिन से दिली राम मनोहल लोहिया में अस्पताल में इलाज चल रहा था मरतक अपनी बेहन की सस्राल से भांजा सरीव के साथ नीमका गाउं से अकबर पुर काम पर जा रहे थे रास्ते में एक बिलेरों कार ने टकर मार दी जिससे वह लहू लुहान हो गया कुछ दिन पहले ही उसे अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था घर पर आने के बाद तबियत खराप होनी लगी जिसके कारण उशे नलहर कॉलेश लिचाय किया लेकिन टाक्टरों ने उसे फिर आर एमेल तिली रेफर किया गया वहां पहुचने से पहले ही रास्ते में दम तोड़ दिया कुल मिला कर कई महीने तक जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा सहाबो तीन जिंदगी की जंग हार गया सहाबो तीन की मौत हो चाने से परिवार वैक्रामीन सत्मे में है चार बच्चों के सिर से भी पिता का साया अब हमेशा के लिए उठ चुका है आप देख रहें नुहू मिवास से लियाकत अली की रिपोर्ट कि एक्सिडेंट में चूट लगी ती उसके करन मोत हो अब इसका पोश्ट आटम करा के और लास वारिसान का वाले करेंगे कि नाम साब गुद इन शनौप इब रही मैं और यह अपने एफेक्टिव काम करने के लिए जाता था और बाइस तारीक को यह अपने सुबह सुबहीं काम पे गया था नेमका से अपनी बहन के वहां से पिनंगवा काम करने के लिए और तो रस्ते में एक अई सोच के लिए उत का पर इनका इलाज चलता रहा इनका इलाज सुरुमें इंको बांडे घेडा अलाफय कि रहे उसके बाद मैं इनको नलट दे लिया नलट के लिए तुरन्स के इनको रामन उर लोहिया दिल मी ले ले ति और वहां आ अलाफय होस्पीटल के बास मुबारिक रात मैं यह नीम का स्वारा दोन माम बाण जा काम पर जा रहा है वा मैं पिनंगों महीनू तो यह खड़ो जंगल हो लोगो शरीप और यू साहब दिन रोड़ पर खड़ो जब टक्कर दे का साब गई बलो रहो हुआ जब शुरुबात मांडी खेड़ा फिर ललड तो दिल्ली वाला दिल्ली शुए आया हां इन्हें चुत्पी कर दी फिर यहां दो तिन नहीं हरुका घर पर पर इसे ले जा रहा है जा लार ले जा रहा है फिर वह से यहां अस्पतार का मांडी खड़ा मेनों उद्धम तोड़ दिये